So hey guys, welcome back to my YouTube channel and welcome to my new video इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty और Nifty Bank के उपर कल के लिए हमारी का लेवल्स रहेंगे Support और Resistance का आपे रहेगा और आज क्या क्या हुआ है मार्केट में इन सब के बारे में हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो जो लोग इस वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं उन लोग को मैं बताना चाहूंगी मैं इस चैनल पे Nifty 50 और Bank Nifty के उपर वीडियोस रेगिलरली अपलोड करती हूँ और सम्टाइम्स ट्रैवल के वीडियोस भी अपलोड करती हूँ तो प्लीज आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए तो चली शुरू करते आज का वीडियो निफ्टी 50 के साथ तो अभी मेरे सामने निफ्टी 50 का वन डे कैंडल स्टिक पैटन चार्ट है और आज जो निफ्टी ने कैंडल बनाई है वो बनाई है बेरिश बेल्थोर्ड पैटन तो मैंने जैसे बोला था आपको की अगर आज मतलब इंट्राडे के लिए मैंने आज एकस्पाइरी का दिन था तो पिछले वीडियो में बताया था आपको की आपको 12,000 के नीचे अगर निफ्टी फिसलता हुआ दिख रहा है और उसके ही नीचे ट्रेड करते हुए दिख रहा है 15 to 20 मिनिट यहां से जो है वो आपको एक सेलिंग प्रेशर आते हुए दिख सकता है निफ्टी में जो मैंने बताया था कि वो जाएगा 900 और 850 तक और चैसा आप देख सकते हो यह मेरे पिछले रेजिस्टेंस है यह सपोर्ट है तो यह रेजिस्टेंस के पास से ही निफ्टी जो है वो आज गिरता हुआ हमें दिखाई दिया है So, the market could be worried for two reasons First, in the policy there is no announcement related to liquidity stress facing by NVFCs In addition, banks have low exposure to DHFL which got a downgrade rating by rating agencies after it having defaulted on debt repayment due to cash crunch So, अभी हम लोग चार्ट के उपर बाद में discussion करते हैं पहले देख लेते हैं निफ्टी की option chain क्या कह रही है So, मैं यहां से 13th June की expiry की option chain select करती हूँ Nifty 50 की तो आज Nifty की closing आई है 11,843 के पास और 850 और 860 के उपर हमारा जो है एक important support था आज market उसके भी नीचे निकल गया है तो अभी यहां से क्या हो सकता है पहले देख लेते हैं option data से support और resistance कहां पर है तो 843 की closing आई है इसका मतलब 850 के पास हम लोग add the money है तो एक बार 11,700 के level से start कर लेते हैं तो 11,700 के level के उपर अगर call side में आप देखोगे तो 26,850 का open interest खड़ा है और उसके सामने 5,39,250 का open interest खड़ा है put side में और 11,800 के उपर call side में 2,59,125 का open interest खड़ा है वही उसके सामने 6,8,000 का open interest खड़ा है put side में अगर हम उपर के level की बात करें तो 12,000 के level के उपर अगर आप call side में देखोगे तो 15,68,700 का OI आज खड़ा हुआ हमें दिखाई दे रहा है वही उसके सामने put side में सिर्फ 4,76,625 का open interest खड़ा हमें दिखाई दे रहा है तो अगर हम writing की बात करें तो आज call side में सबसे ज़ादा writing कौन से strike price के उपर हमें दिखाई दे रही है तो वो दिखाई दे रही है 13,91,850 की जो की है 12,000 के strike price के उपर और उसके बाद में 12,100 के उपर हमें 9,64,200 contracts की आज adding दिखाई दे रही है तो अगर हम highest open interest की बात करें call side में तो सबसे ज़ादा अभी फिलहाल जो open interest खड़ा है वो है 12,000 के strike price के उपर जो की है 15,68,700 का 12,000 का एक level है nifty के लिए जो एक important resistance का काम करेगा यहाँ पर nifty को एक important resistance face हो सकता है अगर nifty जो है वो कल उपर की तरफ निकलने लगता है तो अभी देख लेते हैं put side में कहाँ पे सबसे ज़ादा open interest खड़ा है तो put side में अगर हम देखेंगे तो सबसे ज़ादा जो open interest खड़ा है वो है 11,900 के उपर जो की है 6,90,000 का बट आज nifty ने हमें 11,900 के नीचे की closing दे दी है तो अभी 6,800,000 का open interest खड़ा है 11,800 के strike price के उपर put side में तो अभी ये देखने वाला level है कि अगर 11,800 के नीचे nifty close देता है तो यहाँ से जो है वो nifty कहां तक जा सकता है तो वो जा सकता है 11,600 तक जा सकता है और जो मैंने बताया था कि gap zone था 591 से लेके 400 तक वहाँ तक भी nifty फिर से उस gap zone में जा सकता है तो अभी option data देख लिया है तो अभी चलिए चलते हैं चार्ट के उपर से देख लेते हैं कि क्या हमारे level से support और resistance के तो अभी आप देख सकते हो कि nifty ने bearish belt hold pattern मनाया है तो bearish belt hold pattern is formed when opening price becomes the highest point of the trading day and the index declines throughout the trading day making up for the large body जैसा यहां पर दिखाई दे रहा है so nifty 50 extend losses after opening 12,039 which was also the day's high as the day progressed and hit the intraday low of 11,830 in late trade the index closed now 11,843 so nifty 50 registered a bearish belt or formation as it continue to fall from the board go before signing of the session near its crucial short term support level that is 829 11,829 अभी यहां से अगर nifty जो है वो 800 का level तोड़ देता है और उसके नीचे की हमें closing दे देता है तो वो sharply कहा तक जाएगा 11,600 तक और अगर वहां पे भी nifty stable नहीं होता है तो हमें यहां से जो है वो nifty अपने bullish gap zone में जाता ही हुए दीख सकता है जो की है 591 से लेके 426 के ओपर तो अभी हमें क्या देखना है कि अगर nifty और 800 के नीचे निकलता है तो उसके पास जो next support रहेगा वो रहेगा 760 का और उसके बाद में 660 का यह दो important support है यहां पे कहीं पे तो रुकना चाहिए लेकिन अगर 800 के नीचे की closing हमें मिल जाती है intraday में तो आने वाले sessions में nifty जो है वो 600 तक के level हमें यहां से दिखा सकता है वही अगर upside की बात करें तो अगर nifty उपर की दरफ निकलता है तो उपर की दरफ उसको पहला जो resistance अभी face करना पड़ेगा वह पड़ेगा 860 के उपर देन उसके बाद में 950 और 12,000 के level के उपर so for the time being upside shall remain cap around 12,103 levels Hence aggressive traders are advised to create short positions either by making of rally or on bridge of 829 levels तो यहां से जो है अगर 800 का level तूटता है आपको intraday में 800 के नीचे nifty 15-20 minutes trade करते हुए दिखता है तो यहां से जो है वो आप downside के लिए जा सकते हो जो की next target हमारा रहेगा 11,760 और 11,700 तक का So India weeks fail by 0.67% to 15.25 levels तो nifty के लिए मैंने अपने levels बता दिया है option data भी आपसे discuss कर लिया है बाकि यह जो सब levels है आप अपने chart के उपर mark करके चलो आपको trading के वक बहुत जादा helpful होगा तो अभी चलो देख लेते हैं bank nifty के उपर अभी मेरे सामने bank nifty की 13 June की expiry की option chain है और आज bank nifty की closing आई है 30,857 के उपर तो चलिए देख लेते हैं option data से support और resistance क्या क्या है और open interest कहाँ पे ज़्यादा खड़ा दिखाई दे रहा है तो 30,857 की closing आई है इसका मतलब 30,800 और 30,900 के बीच में हम लोग add the money है तो एक बार नीचे के level से start कर लेते हैं तो 30,500 के level पे आप अगर देखो गे तो call side में 5,300 का open interest खड़ा दिखाई दे रहा है और 30,800 के level की बात करें तो 30,800 के level के उपर call side में 35,000 का open interest खड़ा है और उसकी सामने 67,800 का open interest खड़ा है put side में और 31,000 के level की बात करें तो 31,000 के उपर 2,22,360 का call side में open interest खड़ा है और put side में 2,14,900 का open interest खड़ा हमें यहां से दिखाई दे रहा है तो अगर हम call side में highest open interest देखे तो सबसे ज्यादा जो open interest फिलाल खड़ा है वो खड़ा है 4,74,000 का जो की है 32,000 के strike price के उपर और उसके बात में अगर देखोगे तो 4,35,000 का open interest खड़ा है जो की है 31,500 के level के उपर और आज अगर आप देखोगे तो call side में writing हमें दिखाई दे रही है सबसे ज्यादा जो की है 3,46,240 की 32,000 के strike price के उपर और 3,43,140 की 31,500 के strike price के उपर तो अभी put side में देख लेते हैं सबसे ज्यादा open interest कौन से strike price पे खड़ा है तो जो सबसे ज्यादा open interest हमें खड़ा दिखाई दे रहा है तो वो है 30,500 के strike price के उपर तो जो next support Nifty Bank के लिए यहाँ से दिखाई दे रहा है वो 30,500 का level मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था कि 30,500 के पास Nifty Bank के लिए एक important support है तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे ज्यादा OI भी वही पे खड़ा है तो अभी Nifty Bank अगर नीचे की तरफ आता है तो 30,500 के पास उसको रुकना चाहिए क्योंकि वहाँ पे जो है वो Nifty Bank के लिए एक important support दिखाई दे रहा है और आज अगर put site में हम writing की बात करें तो आज put में adding हमें कहाँ पे दिखाई दे रही है 30,500 के strike price के उपर आज 2,17,300 contracts के adding हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है तो option data से अगर हम एक range की बात करें तो option data से Nifty Bank की एक range निकल के आ रही है वो है 30,000 से लेके 31,500 के बीच में तो अभी चलो देख लेते हैं चार्ट के उपर से Nifty Bank के तो आज Nifty Bank ने closing दी है 30,857 के pass So Bank Nifty open negative and extend its losses by more than 700 points to close at 30,857 Now Bank Nifty also form a bearish perit hold on a Delhi scale and witness one of the steepest fall in past 4 years So now till it holds below 31,150 जैसे मैंने बोला था कि 31,150 के pass Nifty Bank के लिए एक crucial support है वो अगर तूटता है तो Nifty Bank 30,500 तक भी जा सकता है यह मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था और उसके पिछले वीडियो में भी आप से बोला था मैंने एक level बताया था कि आप वहाँ से जो है वो एक selling pressure आते हुए दिख सकता है Nifty Bank में वो था 31,360 का level यह जो मैंने यहाँ पे line draw की थी यह मैंने पिछले वीडियो में बोली थी कि अगर Nifty Bank इसके नीचे निकलता है तो आपको एक और मतलब 31,000 तक level आपको मिल सकता है Nifty Bank में और अगर उसके नीचे भी जाता है तो 30,500 तक भी Nifty Bank जा सकता है तो आज कुछ वैसा ही हुआ है So now till it hold below 31,150 zone it could extend its weakness towards 30,500 then 30,250 अगर उपर के side की बात करें तो उपर के side में अभी huddle है Nifty Bank के लिए जो पहला अडल है वो है 31,150 का zone और इसके बाद में 31,300 और 310 का zone जब तक 150 के नीचे Nifty Bank ट्रेड कर रहा है तो यहाँ से आप downside के लिए 30,000 तक के targets लेके चल सकते हो वही अगर upside की बात करें तो upside के लिए पहला जो resistance है Nifty Bank का वो है 31,150 का level और उसके बाद में 31,300 और 310 का level तो Nifty और Nifty Bank के उपर मैंने अपने levels support, resistance क्या-क्या है वो सब discuss किये हैं आप अपने chart के उपर यह सब जो है वो mark करके चलो ताकि trading के वक्त आपको यह सब helpful होगा आप देख सकते हो कि बहुत टाइम से मैंने आपको बताया था कि यह support है, यह resistance है यहाँ से Nifty नीचे गिर सकता है तो आप यह सब levels का important समझे और अपने chart के उपर इन्हें mark करके चलिए तो बस आज के लिए इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक like जरूर कर देना अगर ज्यादा अच्छा लगा होगा तो share कर देना और यह भी option है अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा होगा तो dislike करके जाना no problem और comments में बताना कि आपको क्या अच्छा नहीं लगा ताकि next वीडियो में मैं वो improve कर सकूँ सिर्फ dislike करके मत जाओ मेरे वीडियो एक second में upload होने के बाद जो है एक second में ही dislike ठोक के जाते I don't know कि उनको क्या problem है बट अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगता है इसलिए सो बस आज के लिए इतना ही thank you very much for watching this video अगर वीडियो अच्छे लगे हैं तो चैनल को subscribe करके जाना और bell notification को press करते जाना और मैं मिलूंगी आपसे next video में till then bye bye take care trade carefully